मेरे परिवारजनों, पहले किसानों की सूद कोई नहीं लेता था। हमने PM Kisan SammanNidhi इन मेरे शेतकरी भाई बहनों के लिए शुरू की। इसकी मदद से देश भर के करोड़ों छोटे किसानों को दो लाख साठ हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं। यहां महाराष्ट्र के छोटे किसानों के बैंक खातों में भी सीधे छब्बीस हजार करोड़ रुपए ट्रांसफर हुए हैं। मुझे इस बात की खुशी है कि महाराष्ट्र सरकार ने नमो शेतकरी महासम्मान निधि योजना शुरू की है। इसके तहत महाराष्ट्र के शेतकरी परिवारों को छह हजार रुपये और अतिरिक्त दिए जाएंगे। यानी अब यहां के छोटे किसानों को सम्मान निधि के बारह हजार रुपया मिलेंगे।
PMKisan Yojana में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके लिए बड़ा अपडेट इस वीडियो में लेके आया हूं। अगर आप वीडियो अंत तक देखते हैं तो सब कुछ आपको मैं यहां पर जानकारी देने वाला हूं। पीएम मोदी की जो योजना चल रही है, प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना, इसके तहत किसानों को जो सालाना छह हजार रुपए दिए जाते हैं। यहाँ पर बड़ा अपडेट किसान भाइयों ये आया है कि अब छह हजार रुपए ना देकर आपको बारह हजार रुपए जो है एक साल में मिलेंगे। यानी जो किस्त यहाँ पर जारी होगी वो अब चार हजार रुपए की होगी। जो भी किसान भाइयों को पहले दो हजार रुपए मिलते थे, अब यहाँ पर चार हजार रुपए मिलने की पूरी संभावना है। यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि PM Kisan SammanNidhi योजना की पंद्रहवीं किस्त का पैसा कब आपको रिलीज होगा और आपके बैंक खाते में आएगा। उससे पहले आपको कुछ और भी हम यहाँ पे बताना चाहेंगे। जैसे कि आपको बता दूं, सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस को किसान भाइयों चौदहवें इंस्टॉलमेंट का पैसा रिलीज किया गया था, जो कि साढ़े आठ करोड़ किसान भाइयों के बैंक खाते में आया था। चार करोड़ किसान भाई यहाँ पर रह गए थे जिनको पैसा नहीं मिला था, तो उनके लिए भी यहाँ पे बड़ा अपडेट आ गया है। अब यहाँ पर बात आती है कि PM Kisan SammanNidhi योजना में जिन किसान भाइयों को लैंड सीडिंग में प्रॉब्लम आ रही थी तो वो क्या सही होगी या नहीं होगी। उसके बाद में आधार सीडिंग की बात करें कि आधार सीडिंग वालों को पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा। यहाँ पर ई केवाईसी तो सभी किसान भाइयों ने यहाँ पे करा ली है। उससे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूं, जिन किसान भाइयों की लैंड सीडिंग नो थी तो अब यहाँ पर यस होना भी स्टार्ट हो गई है। आप अपना स्टेटस जाकर चेक कर सकते हैं। अब उनको भी यहाँ पर पैसा मिलने की पूरी पूरी संभावना है। आधार कार्ड की अगर हम यहाँ पर बात करें तो अगर आधार कार्ड आपने अपना बैंक में जमा कर दिया है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपने जमा नहीं किया है तो आप अपने नजदीकी बैंक में जाकर उसको जमा करा सकते हैं, नहीं तो आपको प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना की जो किस्त है उसके लिए सरकार ने एक बैंक भी जारी कर दी गई है, जिसका नाम है इंडियन पेमेंट पोस्ट बैंक, उसमें जाकर आप दो सौ रुपए में खाता खुला सकते हैं, जिसमें आपका एनपीसीआई, पीएफएम सारा कुछ जो है वो लिंक रहेगा। बैंक में जाकर आप खाता भी ओपन करा सकते हैं, जिससे आपका एनपीसीआई और जो पीएफएम होता है सारा कुछ लिंक रहेगा। तो आप दो सौ रुपए खर्च करिएगा और जाकर इंडियन पोस्ट बैंक में जाकर अपना अकाउंट ओपन करा लीजिएगा, जिससे आपको यहाँ पे जो भी किस्त का पैसा है वो आपके बैंक खाते में आ जाएगा। अब यहाँ पर बात आती है कि PM Kisan SammanNidhi योजना की पंद्रहवीं इंस्टॉलमेंट का पैसा आपको कब मिलेगा। तो किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं, दीपावली से पहले ये जो है घोषणा हो सकती है, मगर अभी ऑफिशियल की बात करें तो अभी कोई भी यहाँ पर जो है वो घोषणा नहीं हुई है कि PM Kisan SammanNidhi योजना की पंद्रहवीं इंस्टॉलमेंट का पैसा आपको कब मिलेगा। यहाँ तक कि आज हो सकता है कि आपको आज कल में जो है वो PM Kisan SammanNidhi योजना की घोषणा हो जाए, जिसके माध्यम से आपको PM Kisan SammanNidhi योजना की जो पंद्रहवीं इंस्टॉलमेंट है उसका पैसा यहाँ पर मिल सके। और जिसमें साफ-साफ बताया गया है कि महाराष्ट्र सरकार जो है किसानों को चार हजार रुपए देगी और स्टेटों में अभी ये घोषणा नहीं हुई है। हो सकता है कि उन योजनाओं का जो मतलब ये स्टेट है इनमें भी ये का घोषणा हो सके और जिससे आपको यहाँ पर चार हजार रुपए जो है वो आपके बैंक खाते में आ सके। तो यहाँ पर बहुत बड़ा अपडेट था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें।
किसान भाइयों, आपके लिए बिग अपडेट PM Kisan SammanNidhi योजना में, यानी करोड़ों किसान भाइयों की जो इंतज़ार यहाँ पर जो कर रहे हैं PM Kisan SammanNidhi योजना की पंद्रहवीं इंस्टॉलमेंट का, तो वो इंतज़ार अब किसान भाइयों ख़त्म हो गया है। हम आज आपको सब कुछ यहाँ पर बताने वाले हैं कि आपको PM Kisan SammanNidhi योजना की पंद्रहवीं इंस्टॉलमेंट का पैसा कब रिसीव होगा, सारा कुछ हम आपको यहाँ पर बताएंगे। आप हमारे साथ में बिल्कुल बने रहिएगा। PM Kisan SammanNidhi योजना का जो पैसा है कितने किसानों को यहाँ पर मिलने वाला है, काफ़ी बड़ा जो बड़ा सवाल है यहाँ पर आता है किसान भाइयों के लिए कि जो पैसा है यानी हमें कब तक मिलेगा, वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। और यहाँ पर मैं आपको सबसे बड़ी बात ये बता दूँ कि PM Kisan SammanNidhi योजना में कई अपडेट यहाँ पर आ चुके हैं। जिन किसान भाइयों के फॉर्म में फर्स्ट इंस्टॉलमेंट का जो स्टॉप में दिखा रहा है तो उनके लिए भी यहाँ पे बड़ा अपडेट है। जैसे आप अपना स्टेट को चेक करते होंगे तो यहाँ पर आपको स्टॉप बाय स्टेट कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलता होगा। तो इन किसान भाइयों के लिए भी यहाँ पर गुड न्यूज़ है। और यहाँ पे हम बात करते हैं जिन किसान भाइयों की आधार सीडिंग पेंडिंग में थी तो उन किसान भाइयों के लिए भी बड़ा अपडेट आ गया है। अगर उन्होंने जल्द से जल्द जाकर अपना अकाउंट ओपन करा लें, अगर ओपन नहीं कराते हैं तो आपको यहाँ पर PM Kisan SammanNidhi योजना की जो किस्त है उसका पैसा नहीं मिलेगा, तो वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। और इंस्टॉलमेंट का पैसा कब आपको मिलेगा वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। आप हमारे साथ में बने रहिएगा। यहाँ पर PM Kisan SammanNidhi योजना में काफ़ी बड़े-बड़े अपडेट भी आ रहे हैं, जिससे किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट होने वाला है और जिससे किसानों को अब की बार जो है दो हज़ार रुपये मिलते थे PMKisanSammanNidhi योजना की, तो यहाँ पर एक वीडियो में श्री नरेंद्र सिंह मोदी जी ने, यानी जो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी हैं, उन्होंने साफ-साफ आपको बता दिया है कि अब की बार महाराष्ट्र जो सरकार है वहाँ पे आपको बारह हज़ार रुपये जो हैं वो यहाँ पर मिलेंगे। यानी अब की जो किस्त है जो रिलीज यहाँ पर होगी तो वो चार हज़ार रुपये की रिलीज होगी। तो ऐसा माना जाता है कि आपको मैं बता दूँ कि पूरी इंडिया में, हमारी जो इंडिया है और जितनी भी यहाँ पे स्टेट हैं, सारे स्टेटों में भी होने की संभावना है। फिलहाल यहाँ पर हम आपको बता दें कि महाराष्ट्र सरकार ने इसकी घोषणा कर दी गई है और स्टेटों की अभी कंफर्म नहीं हुई है। जैसे ही कंफर्म होगी हम उस पर भी आपको बता देंगे कि कब तक आपको भी चार हज़ार रुपये मिलेंगे। तो यहाँ पर है ना किसान भाइयों बड़ा अपडेट। और मैं आपको बताता हूँ कि काफ़ी बड़े-बड़े अपडेट यहाँ पर आ गए हैं और जिससे PMKisanSammanNidhi योजना की पंद्रहवीं इंस्टॉलमेंट का भी अपडेट यहाँ पर आ गया है, वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपकी समझ में नहीं आएगा कि पैसा आपको कब मिलने वाला है, वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। वैसे तो यहाँ पर हम आपको बता दें काफ़ी सारे किसान भाई ऐसे हैं जिनको काफ़ी समय से किस्त का पैसा नहीं मिल रहा है, यानी उन्होंने रजिस्ट्रेशन दो हज़ार उन्नीस में किया था, फिर भी उनको PMKisanSammanNidhi योजना का पैसा नहीं मिल रहा है। तो उन किसान भाइयों के लिए भी यहाँ पे गुड न्यूज है, वहाँ पे भी उन किसान भाइयों को पैसा मिलने की पूरी पूरी संभावना है PMKisanSammanNidhi योजना में। यानी जो पंद्रहवीं इंस्टॉलमेंट का पैसा आएगा तो किसान भाइयों आपके लिए बल्ले बल्ले यहाँ पर होने वाली है, क्योंकि सभी किसान भाइयों को अब की बार PMKisanSammanNidhi योजना की पंद्रहवीं किस्त का पैसा मिलेगा और उसके साथ में जो पैसा रुक गया था, जो रुका हुआ किस्त का पैसा है, भले ही आपका एक इंस्टॉलमेंट के बाद कोई भी इंस्टॉलमेंट का पैसा नहीं मिला है या फिर आपको एक भी इंस्टॉलमेंट का पैसा नहीं मिला है, तो ऐसे में आपकी बार जो है PMKisanSammanNidhi योजना की सारी किस्त के पैसे आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको अपना स्टेटस को चेक करते रहना है और चेक करने के साथ-साथ अपनी स्टेट को भी देखते रहना है। और जिन किसान भाइयों के PMKisanSammanNidhi योजना में लैंड सीडिंग की प्रॉब्लम है तो उन किसान भाइयों के लिए भी बड़ा अपडेट यहाँ पर आ चुका है, क्योंकि वो किसान भाई अपनी लैंड सीडिंग को सही करवा सके हैं, तो जिससे उनका स्टेट में अब साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि उनकी जो लैंड सीडिंग है वो अब यस भी हो गई है, यानी आधार सीडिंग भी यस है, लैंड सीडिंग भी यस है और ई के वाई सी भी उन्होंने यहाँ पर करा रखी है। बात यहाँ पर आती है कि एफ टी ओ क्या मतलब है और इसको नो और यस में क्या फ़र्क पड़ता है, हम आपको इसके बारे में भी यहाँ पर बताएंगे। अगर आपका एफ टी ओ नो आ रहा है तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पे आपको देख लेना है, एक रीजन का ऑप्शन भी दिया गया है, उसमें कुछ लिखा हुआ आ रहा है तब तो आपको पैसा नहीं मिलेगा, और कुछ भी नहीं आ रहा है तो समझ लीजिएगा आपको सारी किस्त का पैसा मिलेगा। यानी जो भी किस्त का पैसा आपको रुका हुआ है, अगर आपकी एक इंस्टॉलमेंट का भी पैसा नहीं आया है तो अब की बार आपको एक से पंद्रह यानी तीस हज़ार रुपये जो है वो आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र होने की पूरी पूरी संभावना है। बिल्कुल भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है आपको एक भी किस्त का, क्योंकि काफ़ी सारे किसान भाई यहाँ पर एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार, और मैंने यहाँ पे ऑडिट भी किया था जिसमें जाकर देखा है तो करोड़ों किसान भाई ऐसे हैं जिनको रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद एक भी किस्त का पैसा नहीं मिला है। तो उन किसान भाइयों के लिए भी गुड न्यूज़ है, क्योंकि अब की बार उनको भी यहाँ पर पैसा मिलेगा। लाइव प्रूफ के साथ में हम आपको यहाँ पे सब कुछ दिखाएंगे भी और बताएंगे भी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। PM Kisan Samman Nidhi योजना में अब अपडेट पे अपडेट, अपडेट पे अपडेट आपको मिलते रहेंगे, जिससे किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट भी होगा और यहाँ पे किस्त का पैसा भी मिलेगा, जिसमें चार हज़ार रुपये की रकम अगर अब की बार आती है तो ऐसे में PM Kisan Samman Nidhi योजना के किसानों को बत्तीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट होगा। जिन किसान भाइयों को एक भी इंस्टॉलमेंट का पैसा नहीं मिला है तो समझ जाइएगा पंद्रह दूनी तीस और दो हज़ार और होते हैं तो थर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ यानी किसानों के बैंक खाते में सीधे ट्रांसफ़र हो जाएंगे और आप उनको निकाल सकते हैं। तो है ना, काफ़ी बड़ा अपडेट यहाँ पर आ गया है। और मैं आपको काफ़ी सारे अपडेटों के बारे में भी और भी बता देता हूँ, जैसे कि काफ़ी सारे किसान भाइयों, करोड़ों किसान भाइयों के मेरे पास कमेंट्स भी आए हैं कि सर PM Kisan Samman Nidhi योजना की पंद्रहवीं इंस्टॉलमेंट का पैसा कब मिलेगा। तो उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि PM Kisan Samman Nidhi योजना की जो किस्त है वो जारी होगी। तो देखिएगा अक्टूबर निकल चुकी है, तो अभी तो आपको पैसा मिला नहीं है। मैं आपको यहाँ पे बता दूं दिवाली से पहले पहले जो है वो आपको PM Kisan Samman Nidhi योजना की जो पंद्रहवीं किस्त है उसका पैसा आने की संभावना है। वैसे हम आपको यहाँ पर बता दें, अभी ऑफिशियल की बात करें तो अभी कोई भी यहाँ पर घोषणा नहीं हुई है जिसमें बताया गया हो कि PM Kisan Samman Nidhi योजना का जो पैसा है वो इस दिन रिलीज होगा। ठीक है, तो एक अनुमान है कि दिवाली से पहले पहले हमारे देश के प्रधानमंत्री जी जो है वो यहाँ पर पैसा ट्रांसफ़र करेंगे और किसानों के बैंक खाते में सीधे डीबीटी के माध्यम से पहुँच जाएगा। तो अब की बार बिल्कुल परेशान होने की और घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसे यहाँ पर तेरहवीं इंस्टॉलमेंट और चौदहवीं इंस्टॉलमेंट का पैसा यहाँ पर रिलीज़ किया गया था सत्ताईस जुलाई 2023 को, तो वहाँ पे 8.5 करोड़ किसान भाइयों को पैसा मिला था। तो अब की बार ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अब की बार सरकार ने काफ़ी सारा जोर दिया है और किसानों की जो भी समस्या थी उन समस्याओं को सही कर दिया है, जिससे किसानों को अब की बार PM Kisan SammanNidhi योजना की सारी राशि जो भी है वो यहाँ पर मिल जाएगी। बिल्कुल परेशान मत होइएगा, क्योंकि आपके ग्राम में भी आपको पता होगा अधिकारी आए होंगे जिन्होंने आपके फॉर्म का संशोधन किया होगा, जिससे आपको ना ही कोई प्रॉब्लम रहेगी ना कोई दिक्कत आएगी। किसी प्रकार की अब की बार परेशानी नहीं आने की संभावना है, जिससे किसानों को PM Kisan SammanNidhi योजना के सारी इंस्टॉलमेंट के पैसे उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे, जिससे किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट यहाँ पर हो जाएगा। जैसे में किसानों का कुछ पैसा रुका हुआ है तो वो भी उनको एक साथ पैसा मिल जाएगा। तो किसान भाइयों।